हेलो दोस्तों नमस्कार। आज हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट और ये प्रोडक्ट बहुत ही काम में आने वाला है और आज के टाइम में तो हर जगह बहुत ही ज़रूरी हो गया है और इसकी वजह से बहुत ही हेल्प भी होने वाली है और ये एक यूनिक प्रोडक्ट होने वाला है। तो बिना किसी देरी के इसको अनबॉक्स करते हैं और फिर ये देखते हैं और जल्दी से एक बार इसको बाहर निकाल देते हैं। तो गाइस कुछ इस प्रकार से ये है अपना सी पी प्लस का जो four G P T camera है, पेन और टिल्ट वाला कैमरा है जिसका model C P Z three two G है। तो कुछ इस प्रकार का कैमरा है और ये अपना जो कैमरा है अपना फोर जी पे सिम के साथ चलता है और इसके तरफ को सिंपली एक मेमोरी कार्ड लगा रहता है और इसमें सिंपली अपन को एक फोर जी कार्ड जो सिम कार्ड होता है वो लगाना रहता है कुछ इस प्रकार से। और इसके साथ में ये इससे कनेक्ट रहता है ईजी कैम प्लस जो एप्लीकेशन है उसके साथ कनेक्ट रहता है। और उसका बॉक्स कुछ इस प्रकार से आता है। ये इधर की साइड में देखिए, यहाँ पे इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन दे रखा है। थ्री मेगा पिक्सल का यह कैमरा है और H two six five support करता है, जिससे अपनी जो भी वीडियो वगैरह होती है वो रिड्यूस करके उनको जो स्टोरेज को सेव करता है। और ह्यूमन डिटेक्शन मिल जाता है, टू वे कम्युनिकेशन मिल जाता है, इनबिल्ट सायरन भी मिल जाता है, बिल्ट इन स्पॉटलाइट मिल जाती है और ये सारे फीचर्स इसके अंदर मिल जाते हैं। और रियल टाइम नोटिफिकेशन वगैरह सारा मिल जाता है, जो भी सारे फीचर्स। इधर की साइड देखें तो यहाँ पे भी एक इन्फॉर्मेशन वगैरह बारकोड दे रखा है और इधर से भी कुछ इस प्रकार से ये कैमरा आता है और यहाँ पे एक बारकोड और इसके बारे में डिटेल दे रखी है। तो जल्दी से इसको ओपन करते हैं और इसको भी देखते हैं ये कैसा होने वाला है। तो कुछ इस प्रकार से इसकी पैकिंग आती है। तो फर्स्ट में ये कुछ इस प्रकार के यहाँ पे क्विक ऑपरेशन गाइड आती है, जो कि जो मॉडल दे रखा है, ये जो मॉडल है इसका जेड थर्टी टू जी है। तो कुछ इस प्रकार से मॉडल है और यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन इसके ऊपर दे रखी है। इसके बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है देखिए, यहाँ पे इजी कैम आता है और उसके बाद स्क्रू आता है, वाटरप्रूफ कैप आती है, उसके बाद पावर एडेप्टर आता है और क्विक ऑपरेशन गाइड आती है। कुछ इस प्रकार की यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, इसको आप इजीली रीड कर सकते हो। और इधर की साइड में भी इंफॉर्मेशन पूरी दे रखी है, तो जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो नेक्स्ट देखते हैं, इसमें पैकिंग वगैरह काफ़ी अच्छे से कर रखी है पूरी पैकिंग। एक बार इसके अंदर कंटेंट निकाल लेते हैं, तो एक बार इसको निकालते हैं। तो ये जो आप देख रहे हो ये अपना पावर एडेप्टर है, जो कि इसका 12 वोल्ट का है और 1 एम्पियर का करंट देता है। और यहाँ पे ये राउंड पिन है जो कि अपने सीसीटीवी कैमरे में लगती है, कुछ इस प्रकार की ये राउंड पिन भी दे रखी है। तो काफ़ी अच्छा है चार्जर इसके साथ में, आ, इसके साथ में मिल जाता है एडेप्टर पूरा इसमें। इसके बाद में ये आता है अपना जो वाटरप्रूफ कवर है, तो इसकी मदद से आप अपना को लगा के को अपने पानी से आउटडोर में लगने वाला कैमरा है तो इसको आउटडोर में आप बचा सकते हो। और इसके बाद में वॉल या कहीं पे माउंट करने के लिए स्क्रू और इसके अंदर ये दे रखी है। तो इसके बाद में ये कुछ इस प्रकार से अपना कैमरा आ जाता है, कुछ इस प्रकार की ये पैकिंग है इसमें, बाकी कुछ भी नहीं आता इसमें। एक बार इसको साइड में रख देता हूँ। तो गाइस कुछ इस प्रकार से यहाँ पे आता है। ये इसकी केबल की बात करें तो यहाँ पे अपना एक ये पावर सप्लाई के लिए रहता है और एक यहाँ पे लेन केबल कनेक्ट हो जाती है। और उसके साथ में ही यहाँ पे इसको अगर देखें तो यहाँ पे एक रीसेट बटन दे रखा है, तो रीसेट बटन इसके अंदर भी आता है, एक रीसेट बटन यहाँ पर भी दे रखा है। तो कुछ इस प्रकार से ये रीसेट बटन है। और इसका देखिए डिज़ाइन वगैरह काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छा देखिए चारों साइड से। और यहाँ पे बार कोड वगैरह और डिटेल वगैरह दे रखी है, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है यहाँ पे। और उसके साथ में यहाँ पे ये देखिए दो एंटीना मिल जाता है, एक एंटीना ये जो नेटवर्क एंटीना है ये, और यहाँ पे नेटवर्क की मदद से इसको अपना नेटवर्क मिलने वाला है इसको। और साथ ही इसमें देखिए यहाँ पे ये जो एलईडी अपनी दिख रही है, तीन तीन छः एलईडी अपनी मिल जाती है और छः ही अपने इसके अंदर ही जो इंफ्रारेड सेंसर आते हैं जो वो मिल जाते हैं, जिसकी मदद से नाइट में काम करता है। और साथ में अगर उनको कलर विजन चाहिए तो कलर विजन में कि ये जो लाइट है एलईडी लाइट वो ग्लो करने लग जाता है। तो ये सारे फीचर्स अपन आगे जानेंगे इसके इसके बारे में एक बार डिटेल देख लेते हैं। और साथ ही इसको अगर ऐसे ओपन करते हैं तो यहाँ पे देखिए माइक्रो एसडी लिखा हुआ है। तो जैसे इसको ओपन करेंगे यहाँ पे दो पोर्ट मिल जाते हैं, एक अपना यहाँ पे माइक्रो एसडी लग जाता है, उसके साथ में अपना फोर का सिम कार्ड लग जाता है। और साथ ही यहाँ पे एक रिसेट का बटन भी दे रहा है। तो जल्दी से मैं इसके अंदर एक बार सिम लगा लेता हूँ और माइक्रो एसडी कार्ड भी लगा देता हूँ। और जो इसके अंदर सिम लगती है, सिम यहाँ पे नैनो सिम ही लगती है, तो सिंपली नैनो सिम इसके अंदर इंसर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मार्किंग दे रखी है सिम आपको कैसे इंसर्ट करनी है, वैसे इंसर्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे इंसर्ट कर दी मैंने सिम। अब इसके अंदर कार्ड भी इंसर्ट कर देता हूँ। तो मैं अभी इसके अंदर ये जो कार्ड की कैपेसिटी है टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की कार्ड की कैपेसिटी है, तो मैं इसके अंदर one twenty eight जीबी का कार्ड लगा रहा हूँ इसमें। आप up to two fifty six GB तक का कार्ड इसमें इंसर्ट कर सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ से ऐसे लगा के ये अपना रेडी टू यूज हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से अभी इसको रख देते हैं यहाँ पे। और इधर की साइड में देखेंगे तो यहाँ पे इसका स्पीकर मिल जाता है, जिसकी वजह से ये अपना जो भी वॉइस कमांड अपन कोई भी बात करनी है या वॉइस कमांड जो भी है यहाँ से देना है तो वहाँ से दे सकते हो। और इनिशियली ऑन करते तब भी इसके अंदर से आवाज़ आती है। तो मैं जल्दी से एक बार ऑन करके बता देता हूँ आपको, फिर देखते हैं ये कैसे वर्क करना है। तो एक बार इसको मैं पावर सप्लाई दे देता हूँ। पावर सप्लाई के लिए एक बार इसको ओपन कर लेता हूँ जल्दी से। कुछ इस प्रकार से यहाँ पे कनेक्ट करना। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए यह एलईडी जलने लग जाएगी और ये एलईडी कंटिन्यू जल ग्लो करेगी, क्योंकि इसके अंदर अपने सिम लगा रखे हैं तो इसलिए ये कंटिन्यू ग्लो करेगी। अभी अपने सिम लगा रखे हैं, अब ये इसके अंदर आवाज़ सुनेंगे, देखिए मूव करने लग गए।
Start 4G mode. The network is connecting. 4G network connection succeeded.
तो ये कुछ इस प्रकार के सिंपली अपना जो कैमरा अपना सेटअप हो जाएगा। तो जब भी ये कैमरा ऑन होगा कुछ इस प्रकार से इसका चारों साइड में ये पीटीजेड मतलब पैन और टिल्ट होगा, उसके बाद में ये पूरा मूव होगा और उसके बाद में इसमें जो भी जो कनेक्शन वगैरह वो सक्सेसफुल होने के बाद ये हो जाएगा। अब देखिए सिंपली अपना ये कनेक्ट हो चुका है। कनेक्ट होने के बाद देखिए इसको मैंने यहाँ रख दिया। अब अपन को सिंपली अपने फ़ोन के अंदर जाना है, फ़ोन में जाके चेक करना है सब सारी चीज़ें। तो फ़ोन में मैं एक बार अपना जल्दी से फ़ोन उठा लेता हूँ और उसमें चेक करते हैं इसमें। तो उसके लिए अपन को एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। तो इसके अंदर एप्लीकेशन आपको दिखाया था यहाँ पे, ये ईजी कैम प्लस की ये एप्लीकेशन हमको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी, तो वहाँ से आपको डाउनलोड करनी है। तो गाइस ये मैंने पहले ही ये ईजी कैम प्लस की एप्लीकेशन डाउनलोड कर दी है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे अपन को सिंपली अपन को यहाँ से ये कर देनी है और उसके बाद सिंपली अपन को इसको ओपन करना है। तो जैसे ही गाइस मैंने पहले ही इसमें आ, सब कुछ रेडी करके रखा हुआ था इसको और इसको सिंपली कनेक्ट भी कर दिया था। तो एक बार मैं इसको डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से।
तो गाइस अपन को सिंपली क्या करना है, इसके अंदर अपन को ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर देनी है और उसके बाद सिंपली इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पे दिखेगा और डिवाइस लिस्ट वगैरह सारी दिखेगी। और उससे पहले अगर आपका अकाउंट नहीं तो आप पहले अकाउंट क्रिएट कर लीजिए इसमें। तो आप ये अकाउंट पहले ही क्रिएट कर सकते हो अपनी मेल आईडी के थ्रू और पासवर्ड डाल के, ताकि क्या अपन को ये बार बार करने की इसको जरूरत नहीं है लॉगिन करने की। तो एक बार आप लॉगिन कर दोगे तो अपने फ़ोन किसी भी दूसरे फ़ोन में भी करोगे तो सेम सेम इसमें चलता रहेगा।
Shut 4G mode.
तो इसको मैं एक बार ओपन कर, मैं इसमें फटाफट एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ।
The network is connecting. 4G network connection succeeded.
ये मॉडल इसमें सेलेक्ट कर देना अपन को और उसके बाद सिंपली अपन को यहाँ से देखिए स्कैन नाउ पे क्लिक करना और यहाँ पे ये बार कोड है, इसको स्कैन कर देना है। और स्कैन करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पे ये चलने लग जाएगा। ये देखिए ऐड हो चुका है, इसको डन कर देना है। तो गाइस जैसे कि अब जैसे इसको डन किया ये कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे स्पीड भी आने लग जाएगी और यहाँ पे नेटवर्क का स्ट्रेंथ भी दिखाने लग जाएगा कुछ इस, इस प्रकार से यहाँ से। और अब ये अपना सिंपली अपना कनेक्ट हो चुका है और ये अपना किसी भी वायर के थ्रू कनेक्ट नहीं है, अपने सिम के थ्रू जो नेटवर्क है नेटवर्क से कनेक्टेड है पूरा सारा। और अब इसको अपन यहाँ पे टिल्ट और मूव भी कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार देखिए यहाँ पे टिल्ट कर सकते हैं, जूम भी कर सकते हैं यहाँ से, और यहाँ से सारा चीज़ ये देखिए इसके अंदर जूमिंग भी कर सकते हैं। तो सिंपली ये कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे देखिए आप टाइम भी देख पा रहे होंगे, तो ये आपने टाइम वगैरह दिखा, सब दिखा रहा है यहाँ पे और कौन से टाइम पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और यहाँ पे अपना जो नेटवर्क भी दिखा रहा है और ये आईपी कैम लिखा हुआ दिखा रहा है। और इसके साथ में इसमें बहुत सारे फीचर्स भी मिल जाते हैं। फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ से आप प्ले बैक देख सकते हो, यहाँ से गैलरी में देख सकते हो, थीम कलर देख सकते हो, प्राइवेट मोड पे इसको जैसे बंद करेंगे तो प्राइवेट मोड पे चला जाएगा। उसके बाद नाइट के फीचर्स भी आते हैं। नाइट में भी आप देखोगे यहाँ पे तो एक स्मार्ट मोड आता है, इंफ्रारेड मोड आता है, एक कलर लाइट आता है। तो अगर स्मार्ट मोड करोगे तो ऑटोमेटिक सारा पे शिफ्ट होता रहेगा। अभी मैंने इंफ्रारेड पे कर रखा तो इंफ्रारेड मतलब जब भी नाइट में होगा तो इसमें ये अपनी एलईडी लाइट ग्लो नहीं करके इसका इंफ्रारेड सेंसर वो एक्टिव होंगे, तो मैंने वही कर रखा है इसके। और स्मार्ट पे करोगे तो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होता रहेगा। और उसके बाद गाइस आता है मोशन ट्रैकिंग। मोशन ट्रैकिंग अपन ऑन करके अपन का जो भी मोशन वगैरह रहेगा उसको ट्रैक कर सकते हो। जैसे कोई भी मूवमेंट होगा साथ साथ ये अपना कैमरा मूव होता रहेगा। तो जैसे ये हाथ वगैरह अपन हिलाएंगे या उसके साथ बॉडी अपने मूव करेगी तो वैसे वैसे ये मूव होता जाएगा। और उसके साथ में मोटे मोशन डिटेक्शन, तो मोशन डिटेक्शन में ये है कि अगर ह्यूमन बॉडी या कोई बॉडी अगर इसमें डिटेक्ट होती है तो अपन को नोटिफिकेशन आएगा, तो इसके लिए अपन को डाल रखा है। साथ ही इसमें सायरन वगैरह और उसमें कुछ एडिट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैसेज वगैरह, डायरेक्शन वगैरह, यहाँ पे अगर एक तो अपन यहाँ से भी डायरेक्शन ले सकते हैं और इसके थ्रू भी अपन यहाँ पे डायरेक्शन को मूव कर सकते हैं। तो ये जॉयस्टिक जैसा है पूरा यहाँ पे ये दे रखा है, इधर इसको इधर घुमा सकते हैं, इसको इधर घुमा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं ये घूम रहा है, कुछ इस प्रकार से यहाँ पे मूव भी करा सकते हैं। मैं सिर्फ आपको ये टेस्टिंग के लिए नीचे रख के बता रहा हूँ, पर गाइज आपको यहाँ नीचे रख के नहीं चलाना है, आपको सिंपल इसको हैंग करके फिर ही यूज़ करना है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ सारे फीचर्स में आप कर सकते हो। और उसके बाद में अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ये जो बना हुआ है यहाँ से स्क्रीनशॉट लेते हो, जैसे ही लेंगे तो आपको यहाँ पे ये मैसेज आ जाएगा। जैसे देखिए screenshot has been saved to the gallery वगैरह, ऐसे मैसेज आ जाएगा। और अगर आपको बात करनी तो इसके ऊपर यहाँ पे रख के होल्ड टू टॉक करके तो ऐसे बात भी कर सकते हो। तो अगर म्यूट करना है तो यहाँ से इसका म्यूट कर सकते हैं, इसके स्पीकर अपना बंद हो जाएगा। साथ ही अगर अपन को जैसे कि इसके अंदर तो रिकॉर्ड हो रही है, उसके अलावा अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करना है तो सिंपल यहाँ से क्लिक करना है और अपनी रिकॉर्डिंग मोबाइल के अंदर स्टार्ट हो जाएगी। जैसे देखिए यहाँ पे ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। अब अब अपने मोबाइल में इसके थ्रू रिकॉर्डिंग हो रही है सारी, जो भी रिकॉर्डिंग अपने मोबाइल जो भी सेव होगा इसके अंदर जो सेव होगा। यहाँ पे एसडी कार्ड में भी सेव हो रहा है, प्लस यहाँ पे भी सेव होने लग जाएगा। कुछ इस प्रकार के यहाँ पे फीचर्स हैं और ये अपने एल्बम में जाके जो भी अपना फ़ोन की स्टोरेज में जाके सेव हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस प्रकार का ये कैमरा है और इसकी जो प्राइस की बात करें तो गाइस इसका वेरी है अप्रोक्स अभी एट प्रेजेंट जो प्राइस है Amazon पे, मैं इसका लिंक आपको दे दूंगा, उस लिंक से आप चेकआउट करके देख सकते हो। तो गाइस कुछ इस प्रकार से इस कैमरे के ये फीचर्स वगैरह थे और जिसको मैंने आपको सारी डिटेल बाई डिटेल सारा बता दिया। अगर आपको और भी कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं गाइस। और इसको भी फील्ड में जाके भी टेस्ट करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में फील्ड में सारे अपन डिटेल्स देखेंगे, ये कितना अपना जो डिटेल्स कवर करते हैं और ये थ्री मेगापिक्सल का है तो इसमें कितनी जो अपने जो डेफिनेशन वगैरह इसकी क्वालिटी कैसे आने वाली है। और साथ ही यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपन इसको अपना नेट को इंटरनेट को बचाने के लिए यहाँ से मोड को भी चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एच डी, अभी मैंने एच डी भी कर रखा है, एच डी भी करते हैं, स्टैंडर्ड डेफिनेशन में और हाई डेफिनेशन दोनों में से भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से है गाइस। आपको ये कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूँ इसी प्रकार की और वीडियो के साथ। जय हिंद।